गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज डेट है twenty February. Okay, so twenty February को ये 15 मिनट्स के कैंडल स्टिक पे हम लोग bank nifty को थोड़ा एनालिसिस कर रहे हैं। आज कैसे ट्रेड बनाएंगे ये सोच रहे हैं। Let's see, मैं तुम्हें दिखाता हूँ। मार्केट थोड़ा ही अपवर्ड ट्रेंड में है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक रैली किया, then उसने 38% का रिट्रेसमेंट किया। एंड अगर आप देखोगे यहाँ तक हम लोग पूरा पकड़े तो उसने कोई भी एक भी रिट्रेसमेंट किया नहीं है, ऐसा शार्प थोड़ा डाउनफॉल आके then recovery करे, ऐसे कुछ भी किया नहीं है। तो मेरा व्यू आज थोड़ा डाउन साइड है, because कल HDFC bank का एनालिस्ट मीट हुआ कुछ, then उसमें उसका टारगेट्स वगैरह और डाउन साइड आ रहा है। Okay, so HDFC bank थोड़ा निगेटिव है, थोड़ा वीक है HDFC bank. यही मेरा आज का मतलब मेन बोलते ना, मेन ट्रेडिंग का पर्पज़ वही है कि मार्केट HDFC bank में जब भी न्यूज़ रहता है मार्केट अच्छे से मूवमेंट दे देता है, आइदर अपसाइड हो और डाउन साइड हो, तो वो बहुत ही अच्छा मूवमेंट होता है। तो वही मैं कोशिश कर रहा हूँ इसको कैसे ये वाले न्यूज़ को मोनेटाइज कैसे करे सोच रहा हूँ। तो अगर मार्केट दो दिन से ये रेंज में है, ओके, ये वाले अपसाइड डाउन साइड रेंज में, तो मैं यहाँ पे फीब लगा के देखता हूँ। यहाँ से पकड़ लो तो this one, okay, this is the major, almost two to three times यहाँ पे टच कर दिया है on five minutes candle stick. So market का एटलीस्ट देखोगे तो ये 50% का रिट्रेसमेंट आ रहा है एटलीस्ट ये लेवल पे, बट मार्केट आया नहीं है यहाँ पे, ऑलमोस्ट थोड़ा नियर बाय आया था, बट ये थोड़ा चॉपी दिखा रहा है। फर्स्ट कैंडल ही ऐसा अलर्ट काइंड ऑफ बन गया है कि यहाँ पे ट्रेड लेना मुश्किल हो जाएगा। ये काम कर सकते हैं, फर्स्ट कैंडल पे ट्रेड लेके ये स्टॉप लॉस डाल सकते हैं, बट मेरा मेरा तो मन ऐसा कर रहा है कि मार्केट ये करे कि यहाँ से थोड़ा ऊपर जाके बायर्स को बिठाए, फिर हम लोग ये नीचे का टारगेट ले सकते हैं, एटलीस्ट ये टारगेट आराम से मीट कर सकते हैं। यहाँ पे जाए, यहाँ पे ब्रेकआउट वगैरह दिखाए, सब बायर बैठ जाएंगे यहाँ पे बाय करने के लिए, then we will take a, then market एक थोड़ा शार्प डाउन साइड का मूव कर सकता है। तो यही है मेरा आज का एनालिसिस। Let's see market ऐसे रिएक्ट करता है तो हम ट्रेड ले लेंगे, ठीक है। जैसे ही मैं ट्रेड में एंटर करता हूँ मैं आपको अपडेट कर देता हूँ। सो, दोस्तों देखोगे मार्केट ने बहुत ही अच्छा एक अपसाइड मूवमेंट दे दिया। ओके, अगर देखोगे यहाँ पे सेलर्स थे, यहाँ पे कल का क्लोजिंग के टाइम पे मार्केट को यहाँ पे सेल करके गए थे, अच्छा खासा डाउनवर्ड मूवमेंट भी आया था। एंड uh, पहले पाँच मिनट पे मार्केट ने थोड़ा डोजी काइंड ऑफ कैंडल बना के दो इनसाइड कैंडल बना दिए थे। तो जैसे इसको ब्रेकआउट हो गया, इसने अच्छा सा मूवमेंट दे दिया।
मैं ट्रेड नहीं ले पाया because मेरा व्यूज़ वैसे नहीं था, लेकिन मैं स्टॉप लॉस हंटिंग के हिसाब से विचार सोच करता सोचता then definitely मैं यहाँ पे कुछ ट्रेड एग्जीक्यूट करता, बट ट्रेड तो मिस हो गया है, नो प्रॉब्लम, देखते कुछ ट्रेड मिलता है तो, कुछ मिलता है तो मैं आपको अपडेट करता हूँ। सो गाइज मैंने ट्रेड तो एग्जीक्यूट कर लिया है, ठीक है, मेरे को अच्छा खासा प्रॉफिट भी हो गया है, मेरा टारगेट आ गया ऑलमोस्ट। मैंने कॉल और पुट दोनों ले लिया था यहाँ पे, ठीक है। ऑलमोस्ट मेरे कॉल में मेरे को देखो थ्री थाउजेंड का प्रॉफिट हो रहा है, यहाँ पे बारह सौ का लॉस था, ठीक है, अठारह सौ का प्रॉफिट हो रहा है। सो मैं क्लोज कर दूंगा आज के दिन के लिए, मैं ज़्यादा होल्ड नहीं करूँगा इसको because market ने अच्छा खासा ब्रेकआउट दे दिया है। सो let's see ये रैली कंटिन्यू होगी, लेकिन मैं कुछ लॉट इसमें से निकाल दूंगा, ओके, because थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट तो एटलीस्ट बुक करना चाहिए। तो यहाँ पे ओके थर्टी क्वांटिटी में बुक करता हूँ। तो देखोगे मार्केट ऊपर जा रहा है, ओके, तो इसीलिए निकालने का तो ये नहीं हो रहा है, बट स्टिल कुछ पॉइंट्स मार्केट से अपन को लेना चाहिए और कुछ पॉइंट्स पे अपन रिस्क ले सकते हैं। सो एटलीस्ट अपना दिन का कुछ टारगेट्स लेके जाना चाहिए। सो, मैंने कुछ पॉइंट्स बुक कर दिए, तुम देखोगे मैंने मोबाइल से ऑर्डर एग्जीक्यूट किया था 381 पे मैंने 30 क्वांटिटी ले ली है। क्या हुआ था मैं तुम्हें एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पे मैंने मेरे हिसाब से यहाँ पे मैंने पुट ऑप्शन में ये एंट्री ले लिया था, बट अगर आप देखोगे यहाँ पे एच डी एफ सी बैंक में मेरे को बहुत सारा ऑर्डर दिख रहा था, बल्क ऑर्डर दिख रहा था। And even H D F C bank one minute पे देखोगे तो H D F C bank यहाँ से नीचे जाने का कुछ भी उसका ये नहीं था, मतलब इंटेंशन नहीं था, यहाँ से वो ऊपर जा रहा था, यहाँ पे ब्रेकआउट पे आ गया था, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे कॉल ऑप्शन भी ऐड कर लिया था। सो जिससे मेरे को पता था H D F C bank अगर फास्ट मूव करेगा तो, तो आइदर किसी भी साइड मार्केट जाए बहुत तेज़ी से ऑप्शन में इंक्रीमेंट होने वाला है ऑप्शन के प्राइसेस में, ओके। तो वो हिसाब से मैंने यहाँ पे कॉल ऑप्शन ऐड कर लिया था। एंड यहाँ पर मैंने जैसे ही मेरे को लग रहा था कि यहाँ पे ये ब्रेकआउट दे रहा है, one one kind of breakout यहाँ पे था, ओके, तो ये ब्रेकआउट के आसपास आ रहा है, तो मैंने यहाँ पे और एक दो लॉट ऐड कर दिए थे, ठीक है, एक दो लॉट ऐड कर दिए थे और उसी के वजह से मेरा मतलब पोजीशन थोड़ा हेज था। देखो एक पुट ऑप्शन था एंड दो तीन कॉल ऑप्शन थे मेरे पास, ठीक है। और ये वन कैंडल में, एक पाँच मिनट के कैंडल में उसने बहुत ही अच्छा मूवमेंट दे दिया एंड मेरा प्रॉफिट हो गया है ऑलमोस्ट, यहाँ पे देखोगे Double two six eight एक लॉट है जो मैंने होल्ड किया है, फाइन। अगर ये इसको, ये लॉट को भी मैं निकाल दूंगा, मैं देखूंगा ये रैली HDFC bank क्या कर रहा है, क्या करना क्या चाहता है। कभी अगर HDFC bank rally कर गया तो bank nifty बहुत ही मतलब bank nifty के लिए ऑल टाइम हाई अचीव करना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो यही है, इसीलिए मैं इसको होल्ड करूंगा, अच्छे से देखूंगा। जब तक ये लोअर लो ना बनाए है HDFC bank तब तक मैं तब तक मैं इसको होल्ड करूंगा। वैसे भी मेरा दिन का 1500 का टारगेट जो रहता है वो तो अचीव हो चुका है। सो लेट्स सी, मैं देखता हूँ क्या करना है क्या नहीं करना है। ओके गाइज, मैं अपडेट कर दूंगा प्रॉफिट, यहाँ से 1500 का प्रॉफिट तो मैं लॉक कर दूंगा, फर्स्ट फर्स्ट थिंग। अभी ये ये रैली को मैं थोड़ा मैं थोड़ा कंटिन्यू करना चाहता हूँ, इसलिए मैं इसको होल्ड करना चाहता हूँ एक लॉट को एटलीस्ट। ओके गाइज, चलो bye. I am I am closing for the day today. Okay चलो बाय गाइज।